Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, मुझे रिक्वेस्ट आई थी nariyal k laddu बनाने की, तो मैंने बोला ठीक है, मैं आपकी डिमांड के ऊपर nariyal k laddu ज़रूर बनाऊंगी। तो ये रिक्वेस्ट जो थी मेरी एक फ्रेंड ने की थी, तो मैं उसी के लिए आज nariyal k laddu बना के लेके आई हूँ। तो चलिए गाइस, इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक पैन को गर्म किया है, उसमें डालेंगे हम कोकोनट। ये ड्राई कोकोनट है जो आपके पास मार्केट में बहुत ईजीली available होता है। ये जो कोकोनट है इसे डेसिनेट कोकोनट भी बोलते हैं। इसको हम हल्का हल्का सा जो है फ्राई कर लेंगे ताकि ये इसकी जो स्मेल है, जो टेस्ट होता है वो ख़राब ना हो और ये लंबे टाइम तक चल सके। तो हम पहले इसे हल्का हल्का करके रोस्ट कर लेंगे। जैसे ही इसका कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो जाएगा ना, तब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कप दूध लिया है और दो कप यहाँ पे कोकोनट का पाउडर लिया है। तो ये कोकोनट पाउडर है या डेसिनेटेड कोकोनट भी आप इसे बोलते हैं। ये बहुत ही इजीली मार्केट में available होता है, आपको किसी भी शॉप से मिल जाएगा। अब हम इसे अच्छे से दूध में पकाएंगे। तो ये दूध में जब पकेगा ना तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। ये एक तरीके से कच्चे नारियल की तरह सॉफ्ट हो जाएगा, या फिर मैं ये कहूँ कि जो आप सूजी बनाते हो ना, दूध में गलाते हो सूजी को, ये बिल्कुल उसी के फॉर्म में आ जाएगा। बहुत अच्छा इसका टेक्सचर आ जाएगा। तब हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे आधा कप मिल्क पाउडर का यूज़ करूँगी और साथ ही साथ इसे पकाना स्टार्ट कर देंगे। इसे जैसे ही आप डालोगे ना, तुरंत इसे पकाना स्टार्ट कर दीजिए, वरना इसमें जो है गांठें पड़ना स्टार्ट हो जाती हैं, लम्स पड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। तो हम इसे अभी अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे। हमारा यहाँ पे जो मिल्क पाउडर है ना, वो आपको बिल्कुल मावे वाला टेक्सचर देगा, यानी कि जो मावे का या खोए का जो टेस्ट होता है बिल्कुल वही देगा। इसलिए हमने इसमें मिल्क पाउडर ऐड किया है। और अब आपको क्या करना है, इसे अच्छे से चलाना है। जब आप इसे अच्छे से चलाओगे ना तो आपका जो दूध है और आपका जो मिल्क पाउडर है ना, वो बहुत अच्छा कॉम्बिनेट करके बहुत अच्छा टेस्ट लेके आएगा। अब हम इसमें डालेंगे शुगर। तो मैंने यहाँ पे one third cup of sugar डाला है, यानी कि वन थर्ड कप डाला है शुगर का। बहुत ही कम शुगर डाला है, ज़्यादा शुगर नहीं डाला क्योंकि मैंने इसमें मिल्क पाउडर ऐड किया, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बहुत अच्छी मिठास भी आती है उससे। अब हम शुगर को अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाने देंगे, यानी कि हमने जो चीनी अपने कोकोनट में ऐड किया है अब हम उसे भी अच्छे से मिल जाने देंगे सारी चीज़ों में। तो वो जब वो अच्छे से मिल जाएगा ना तो आपके जो लड्डू हैं उसमें मिठास भी आएगी, साथ ही साथ जो उनका फ्लेवर है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करते हुए चलाएंगे। तो आपको इसे करीब करीब चार से पाँच मिनट चलाना है। अगर आपको मीठा खाने का मन है ना और आपके पास ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं तो आप इसको बना करके ज़रूर ट्राई कीजिए। इसमें सिर्फ दो से तीन इंग्रेडिएंट्स जाते हैं और बहुत अच्छी जो आपकी मिठाई है वो बन करके रेडी हो जाती है। अगर आपके घर में गेस्ट आने वाले हैं तो आप उन्हें भी इंस्टेंट सर्व कर सकते हो, यानी कि जैसे ही पता चले कि वो आने वाले हैं तुरंत बनाया और सर्व कर दिया। गैस मैंने ऑफ कर दिया, इसको ठंडा होने देंगे आधे घंटे के लिए। आधा घंटा यहाँ पर हो चुका है। अब मैं इसे लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा ये हल्का हल्का गर्म रहेगा ना तभी आपको इसके लड्डू बनाने, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना।
सिर्फ हल्का हल्का गर्म होगा, हाथों से इस तरह गोल गोल घुमाएंगे और इसके छोटे छोटे प्यारे प्यारे लड्डू बना लेंगे। आप देख सकते हो हमने नॉर्मली बस हाथों में से गोल गोल घुमाया है और लड्डू बन करके रेडी है। दोनों हाथों की भी ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ एक हाथ से ही लड्डू बनाना है, वो भी बहुत ईजिली बन जाएगा। देख सकते हैं आप कितना नरम नरम और सॉफ्ट सॉफ्ट लड्डू यहाँ बन करके रेडी हो चुका है। मैं आपको फिर से दिखाती हूँ। हमें इस तरीके से लड्डू लेना है हाथों में, यानी कि हमें जो टेक्सचर है वो अपने हाथों में लेना है और इस तरीके से गोल गोल घुमाना है। तो उससे क्या होगा ना, आपका जो लड्डू है वो बहुत ही अच्छा बन करके रेडी हो जाएगा। तो देखिए बिल्कुल बहुत एकदम अच्छे से गोल गोल जो आपका लड्डू है वो बन करके रेडी हो चुका है। इसी तरीके से हम सारे लड्डू यहाँ पर बना करके रेडी कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे और भी बहुत सारे लड्डू जो हैं बना करके रेडी कर लिए हैं। आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से ये लड्डू बन करके रेडी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए सारे लड्डू यहाँ बन करके रेडी हैं। अब हम इसे जो है कोट करेंगे सूखे हुए नारियल के साथ, यानी कि जिसके हमने लड्डू बनाए हैं उसी के साथ हम इन्हें कोट करेंगे। तो अभी बस आपको इस तरीके से कोकोनट डेसिनेट कोकोनट को लेना है और इसमें इस तरीके से इसे राउंड राउंड घुमाना है और लीजिए आपका कोकोनट का लड्डू बिल्कुल बन करके रेडी हो चुका है। अब इसे हम प्लेट में लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पर एक प्लेट ली है, तो ये बिल्कुल केले के पत्ते की शेप की प्लेट है जो कि मुझे बहुत अच्छी लग रही थी। केरल साइड की recipe है तो मैंने सोचा क्यों ना पत्ते की शेप में बनाई जाए। तो अभी यहाँ पे मैंने जो लड्डू है उसको कोकोनट में अच्छे से इसी तरीके से हमें जो है अच्छे से कोट करना है ताकि जो आपके लड्डू हैं वो बहुत अच्छा टेस्ट लेके आए, बहुत अच्छा फ्लेवर दें। इनफैक्ट हाथ में जब आप पकड़ोगे तो वो चिपचिपाएंगे भी नहीं, यानी कि आपके जो लड्डू हैं बहुत अच्छे बन के रेडी होंगे। तो यहाँ पे हमारे लड्डू बन करके रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हो कितने अच्छे हमारे यहाँ लड्डू बन चुके हैं। अब मैं आपको एक बार इसे ब्रेक करके दिखाती हूँ कितने ज़्यादा सॉफ्ट हैं, कितने ज़्यादा मुलायम हैं, कितने ज़्यादा नरम हैं ये लड्डू। बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो गाइज़ recipe को ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए। साथ में recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए और हमारी वीडियोज़ को देखने के लिए धन्यवाद।